सो है मेरे यूट्यूब फैमिली, फिर से स्वागत है आपको मेरे यूट्यूब चैनल पर एक नए वीडियो के साथ। तो आज का वीडियो बहुत ही स्पेशल, बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज आप लोग को दिखाने वाला हूं कि आदिवासी लोग वन पूजा क्यों करते हैं और कैसे करते हैं। तो आज के वीडियो में आप लोग बने रहें। तो जैसा कि अभी हम लोग सभी कोई वन में पूजा स्थल पर जाने के लिए तैयार हैं। फाइनली अभी निकल पड़े हैं वन की ओर पूजा स्थल पर ढोल नगाड़े के साथ। जैसा कि मेरे गांव के सभी जवान, बड़े बूढ़े सभी कोई जा रहे हैं पूजा स्थल पर पूजा करने के लिए। तो अभी हम लोग गांव से बाहर आ गए हैं और वो जो आगे आप लोग देख पा रहे हैं वन है, तो उसी में पूजा करने जा रहे हैं। और ये जो वन है मेरे घर से लगभग 1 किलोमीटर की दूरी पर है। तो अभी हम लोग वन में पहुंच गए हैं और अभी हम लोग यहाँ पे चढ़ाई करेंगे। चढ़ाई करने के बाद ऊपर में पूजा स्थल है। देख सकते हैं कि पूजा स्थल पर हम लोग अभी पहुंच गए हैं और इसी पत्थर पे पूजा करना है। मैं आप लोग को बता दूं कि ये जो वन पूजा है ये हमारे आदिवासियों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये वन पूजा वर्षों से चला आ रहा है। हमारे आदिवासी लोग बड़े ही धूमधाम से मनाते हैं, कहीं कहीं तो नाच गान भी करते हैं इस मौके पर, लेकिन हम लोग के गांव में ऐसा कुछ होता नहीं, बस वन पूजा होता है। साथ ही आप लोग को बता दूं कि हमारे आदिवासी लोग वन जंगल पर ही आश्रित रहते थे पहले ज़माने में, और जो कि अभी भी रहते हैं। वन जंगल से हमें बहुत कुछ ऐसी चीज़ें मिलती है, खाद्य पदार्थ भी मिलता है, इसलिए पूजा करना तो बनता ही है। और ये वन पूजा हम लोग प्रत्येक वर्ष करते हैं। तो अभी हमारा यहाँ पे पूजा संपन्न हो गया है और यहाँ पे प्रसाद स्वरूप चावल की रोटी बांटा जाएगा। तो आप लोग को बता दूं कि ये किस टाइप का चावल का रोटी है। तो इसको बनाने का विधि जो है, ये सखुआ के पत्ते एवं अन्य पत्तों से इसको लपेट करके बर्तन में उबाला जाता है। जैसा कि अभी हमारा यहाँ पे पूजा संपन्न हो ही गया है, तो अभी घर के लिए निकल रहे हैं। और अभी जिधर से आए थे उधर से ना जा करके दूसरा रास्ता अपनाना पड़ता है, जो कि अभी खेतों की ओर से जा रहे हैं।
और अभी हम लोग खेतों के रास्ते से होते हुए अभी हम लोग घर को आ गए हैं और यहाँ भी कुछ रस्म बाकी है। तो फिर चलिए आज के वीडियो को करते हैं तक एंड। तो आशा करता हूँ आप लोग को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दे और ज़्यादा से ज़्यादा मुझे सपोर्ट करें। तो फिर चलिए मिलते हैं किसी अच्छे नए मज़ेदार ब्लॉग के साथ फिर से। तब तक के लिए जय आदिवासी।